नमस्कार, मैं हूँ पंडित Arvind_Gaur. स्वागत करता हूँ आपका अपने YouTube channel Jyotish With Arvind Gaur में। पिछले दो एपिसोड में आप चार चार लग्नों के फरवरी मास के मासिक राशिफल के बारे में जान चुके हैं। आज बची हुई तीन लग्न जिनका नाम है धनु, मकर, कुंभ और मीन। ये हमारा तीसरा एपिसोड है जिसमें बची हुई चार लग्नों के विषय में चर्चा मैं करूँगा। पहले दोनों एपिसोड में मैं बता चुका हूँ कि आप कृपया इसे लगन के हिसाब से देखें, राशि के हिसाब से भी देख सकते हैं, पर लगन से गणना करने के नियम अलग होते हैं, राशि से गणना करने के नियम अलग होते हैं। तो लगन के हिसाब से देखे जाने पर ही इसका आपको सटीक फल प्राप्त होगा। अधिक लंबा विषय नहीं, हम सीधे टॉपिक पर आ जाते हैं। तो हमारी आज के लिए जो पहली लग्न है उसका नाम है धनु। धनु लगन की स्थिति कितनी अच्छी है, पहले इस मुद्दे पर ध्यान दीजिए। एक तो लगन में ही गुरु का राजयोग जिसका नाम है हंस महायोग बना हुआ है, श्रेष्ठतम बात, बहुत सुंदर राजयोग। उसके शुभ फल, उसके परिणाम, उसका स्टेटस, रुतबा, हर चीज, यश, मान, सम्मान सब प्राप्त होगा। और एक दूसरा राजयोग भी बना हुआ है चौथे घर में, उसका नाम है मालव्य महायोग, क्योंकि बृहस्पति वहाँ अपनी उच्च राशि में। तो एक साथ दो दो बड़े महायोग यहाँ पर बने हुए हैं। ये अपने आप में बहुत शुभ स्थिति है। धनु लगन के लिए स्थिति बहुत ही ज्यादा अच्छी है। अगर आपने ध्यान दिया होगा तो कन्या लगन पे भी ये दोनों राजयोग बन रहे थे, आप पिछले एपिसोड में भी इसे देख सकते हैं। तो सेहत के हिसाब से, व्यक्तित्व के हिसाब से, पर्सनैलिटी के हिसाब से, अपने प्रभाव के हिसाब से धनु लगन के लिए स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं। बोली भाषा में थोड़ी सख्ती रहेगी, थोड़ा तीखापन, थोड़ा कड़वापन रह सकता है, लेकिन स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं। शुरुआती चौदह पंद्रह दिन ये भाषा की खराबियाँ थोड़ी ज्यादा देखने में आ सकती हैं। आँखों में कुछ तकलीफ, थोड़ा दर्द, खास तौर पर सीधी आँख में दर्द की स्थिति देखने में आएगी। सिर दर्द की शिकायतें, कुटुंबजनों के साथ थोड़े थोड़े मनमुटाव, पर बहुत ज्यादा नहीं, थोड़े मनमुटाव भी देखने में आ सकते हैं। या अपनी सामर्थ्य के मद में हम कुटुंबजनों की अनदेखी करें, ऐसा भी देखने में आ सकता है। जब ज्यादा बड़े राजयोग बनते हैं तो थोड़ी सी कहीं ना कहीं हो जाती है कि मैं सक्षम हूँ, मैं कर लूँगा, मुझे किसी की जरूरत नहीं। तो कुटुंबजनों का भी सहयोग आवश्यक है, तो थोड़ी सी नम्रता बनाए रखने में लाभ जरूर होगा। तो भाषा की स्थितियों की बात हो रही है, उसका जो असर आएगा जब सूर्य अपनी राशि चेंज करेंगे चौदह फरवरी को, तो वो आ जाएँगे तीसरे घर में। तो उसके बाद भाषा वाली स्थितियाँ कंपैरेटिवली कुछ इंप्रूव करेंगी बचे हुए महीने के लिए। तो सेहत पर्सनैलिटी के हिसाब से बात हुई, व्यक्तित्व की बात हुई, भाषा की बात हुई और आपके परिवारजनों के साथ आपके संबंध, ये सभी चीजें लगभग अच्छी हैं जिनकी बात हमने कर ली। अब बात आती है अपने छोटे भाई बहनों के साथ तालमेल की, अपने बाहुबल का रिजल्ट निकालने की, आपके एफर्ट्स, उसकी मेहनत और उसका फल आपको कैसा प्राप्त होगा। बहुत अच्छा प्राप्त होगा। आपकी हर कोशिश के सफल होने की गुंजाइश है। भाई बहनों के साथ तालमेल की स्थितियां भी बहुत अच्छी मालूम देती हैं। तो अगर आप किसी भी चीज के लिए, किसी भी नई चीज को प्राप्त करने के लिए कोशिश करेंगे तो आपको रिजल्ट आने का योग बहुत सुंदर बनेगा। शनि की तीसरी दृष्टि के कारण थोड़ी सी माताजी के स्वास्थ्य को तकलीफ देखने में आ सकती है। ये एक इंपॉर्टेंट बात है जिसे फिर से समझ लीजिए। थोड़ी सी माताजी के स्वास्थ्य को तकलीफ देखने में आ सकती है। ऐसी कोई दिक्कत जैसे मकान लेना चाह रहे हैं उसमें छोटी मोटी कोई रुकावट आ जाए, ये भी हो सकता है, पर ज्यादा बड़ी समस्या यहाँ पर नहीं है। स्थितियां सुकून भरी। तो अब बात आती है सुख के हिसाब से, हायर एजुकेशन के हिसाब से, पढ़ाई लिखाई के हिसाब से। ये हालात भी बहुत अच्छे रहने वाले हैं। आठ फरवरी के बाद ये परिस्थितियां और अधिक अच्छी होंगी। यानी अगर आप विद्या के क्षेत्र में हैं और हायर एजुकेशन की कोशिश कर रहे हैं, कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारियां कर रहे हैं, तो आपको बड़े अच्छे परिणाम यहाँ देखने में आ सकते हैं। संतान से सुखों की स्थितियां आठ फरवरी के बाद बहुत अच्छी हैं। आपके विचार, आपकी सोच समझ, आपकी प्लानिंग सही दिशा में काम करेगी, जिसका आपको शुभ फल प्राप्त होगा। तो अभी तक कोई भी ऐसी खराब स्थिति नहीं है सिवाय भाषा के जिसकी आपको चिंता करनी। पत्नी के साथ तालमेल की स्थितियां एवरेज से अच्छी हैं, लेकिन कहीं ना कहीं पत्नी का जो सोच समझ, प्लानिंग है, सलाह देने की सामर्थ्य है, वो ज्यादा अच्छी रहने के कारण थोड़े लाभ और थोड़े नुकसान दोनों, यानी आप जाने अनजाने पत्नी के साथ व्यवहारिक तालमेल में कुछ दिक्कतें महसूस कर सकते हैं, पर उनकी सलाह मानेंगे तो आपको अधिक लाभ देखने में आ सकता है, क्योंकि उनकी सलाह काफी सटीक इस समय में देखने में आ सकती है। धन संग्रह की स्थितियां एवरेज हैं, कोई खास अच्छी नहीं, बुरी भी नहीं। और भाग्य की स्थितियां की अगर हम बात करते हैं तो पहले चौदह पंद्रह दिन भाग्य की स्थिति सुकून की नहीं है, उसके बाद कंपैरेटिवली अच्छी है। तो एक तारीख से चौदह तारीख तक पिता के स्वास्थ्य को लेकर के भी या कुछ ऐसी फिजूल की यात्राएं करनी पड़ सकती हैं जिसका कोई लाभ ना हो, तो पिता के स्वास्थ्य, पिता के साथ तालमेल को लेकर आपको सजग रहने की जरूरत है। ये स्थितियां उतनी शुभ नहीं है जितना हमें चाहिए। एक भाग्य का उतना सपोर्ट मिलता हुआ नहीं दिख रहा है, यानी कर्म मजबूत है इसलिए फल आ रहा है, भाग्य से सपोर्ट नहीं है। पर चौदह फरवरी के बाद ये स्थितियां भी बदल जाएंगी। स्टेटस के हिसाब से देखते हैं तो कुंडली में बहुत मजबूत योग नहीं है, यानी तमाम प्रयासों के बाद और अच्छी होने के बाद भी जीवन स्तर में उतनी अधिक बढ़ोतरी होती हुई नहीं दिख रही है जितनी की हम उससे उम्मीद कर रहे हैं, या जितना हम प्रयास करेंगे उतनी मजबूत रिजल्ट्स नहीं आ रहे हैं। थोड़ा भाग्य कमजोर है इस कारण। नए सोर्स ऑफ इनकम डेवलप होने का भी बड़ा सुंदर योग है। नए लोगों से मुलाकात होना, कुछ नए जॉइंट वेंचर बनने की गुंजाइशें पैदा होना, तो इन सब चीजों के लिए एक जो नए व्यवसाय से संबंधित भविष्य को मार्ग प्रशस्त करने वाले योग की हम इसे गणना कर सकते हैं।
खर्चों की बात ये करते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़े से खर्चे ज़्यादा रहेंगे और थोड़ा सा स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ेगा। तो कुल मिलाकर धनु लगन के लिए ये गोचर का एक मास का जो फल है वो बहुत ही शुभ है। इसमें ऐसी कोई विशेष ज़्यादा फ़िक्र की बात नहीं है जिसके लिए परेशान हुआ जाए। जो दो एक छोटी छोटी बातें हैं उनकी चर्चा मैंने आपसे की, उसके बारे में ध्यान रखिए, कम से कम तकलीफ़ आपको होगी। अब बात करते हैं मकर लगन की। मकर लगन पर एक बहुत बड़ा राजयोग बना हुआ है जिसका नाम है शशक महायोग। लगन में ये राजयोग बना है, अति शुभ बात है, बहुत अच्छी स्थिति है। ये स्थिति दो ढाई साल तक रहेगी, लेकिन फ़िलहाल हम एक ही महीने की चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं। तो व्यक्तित्व, पर्सनैलिटी, अपना दम, अपनी ताकत, अपनी सामर्थ्य का बड़ा लाभ होगा। दस बीस काम तो केवल हमारी सामर्थ्य और हमारी कड़क भाषा से ही हो जाते हैं। तो आपकी भाषा में ओज, सामर्थ्य और ताकत, फैमिली के साथ आपके तालमेल की स्थितियाँ, आपका अपना व्यक्तित्व बहुत अच्छा रहने वाला है। इसमें कहीं कोई समस्या देखने में नहीं आई। सूर्य के लगन में होने के कारण थोड़ी सिरदर्द की शिकायतें, पत्नी के साथ तालमेल को लेकर छोटी मोटी दिक्कतें देखने में ज़रूर आएँगी। तो ये एक दूसरा हिस्सा है बातचीत का। आपका अपना व्यक्तित्व तो अलग हुआ, पर पत्नी के साथ, ससुराल वालों के साथ तालमेल की थोड़ी स्थितियाँ खराब यहाँ पे देखने में आ सकती हैं। उसके लिए थोड़ा सजग रहने की ज़रूरत है। दूसरे घर में बुध की जो स्थिति है वो कुछ इस तरीके की है कि ये कहीं ना कहीं भाषा में थोड़ी ऐसी चीज़ें करता है कि जितना लाभ हम उम्मीद करते हैं उतना लाभ देखने में नहीं आता। यानी आपको अपनी भाषा के स्तर को थोड़ा ठीक करना है, थोड़ा आलस्य कम करना है, शब्दों को थोड़ा सटीक बनाने की कोशिश करनी है। डायलॉग जितना क्लियर होगा आपके फैमिली मेंबर्स के आपके टर्म्स उतने इंप्रूव करेंगे। कर्म का योग बहुत अच्छा है, मेहनत करने पर रिज़ल्ट मिलने का योग बहुत अच्छा है, पर थोड़ा देर से मिलने का योग बनता है। यानी उतनी जल्दी फल प्राप्त होने का योग नहीं है जितना जल्दी हम उससे उम्मीद कर रहे होंगे। लेकिन अच्छा है, छोटे भाई बहनों के साथ तालमेल की स्थितियाँ अच्छी हैं, पर छोटे भाई बहनों के स्वास्थ्य को कोई तकलीफ़ देखने में आ सकती है, या कोई छोटे भाई बहन में से कोई आपसे दूर जा सकता है, रहने के लिए दूर या पढ़ने के लिए दूर या विदेश घूमने भी जा सकते हैं, ऐसी भी परिस्थितियाँ बननी। शॉर्ट टर्म के लिए विदेश यात्रा का योग भी आपकी कुंडली में बन रहा है, जिसका आप लाभ उठा सकते हैं। अब सुखों के हिसाब से देखें, माँ के साथ तालमेल के हिसाब से देखें, एजुकेशन के हिसाब से देखें, तो ये महीना कोई खास अच्छा मकर लगन वालों के लिए नहीं है। पढ़ाई के लिए भी छोटी छोटे ऑब्स्टिकल्स देखने में आएँगे। माता जी के स्वास्थ्य को खासतौर पर ब्लड प्रेशर जैसी दिक्कतें, जॉइंट्स पेन जैसी समस्याएँ देखने में आ सकती हैं। इसके लिए सजग रहने की बहुत आवश्यकता होगी। संतान के सुखों की स्थिति बहुत अच्छी है, उसमें कोई विशेष समस्या नहीं है। इनिशियल एजुकेशन जो स्कूल तक की रहती है उसकी स्थितियाँ अच्छी हैं। किसी तरह की पढ़ाई या आ, कुछ कंपटीशंस की तैयारियाँ अगर आप कर रहे हैं तो उनके लिए भी हालात सुकून भरे मालूम देते हैं। शत्रु पर आपका दबदबा बना रहेगा।
हेल्थ की स्थितियाँ लगभग आपके कंट्रोल में रहने वाली हैं। कर्ज की स्थितियाँ आपके कंट्रोल में रहने वाली हैं। अगर कुछ कानूनी समस्याएँ पहले से चल रही हैं तो उसमें जीत होने की गुंजाइशें बढ़ जाएँगी। तो ये स्थितियाँ भी आपको फेवर करती हैं। पत्नी के साथ तालमेल की स्थितियाँ ज़्यादा अच्छी नहीं रहेंगी, जो चर्चा अभी थोड़ी देर पहले भी मैंने की। इसमें आपको थोड़ी सावधानी रखने की आवश्यकता पड़ेगी। धन संग्रह की स्थितियाँ कोई खास अच्छी नहीं है। यानी जाने अनजाने पैसे कहीं ना कहीं इधर उधर खर्च होंगे या वो कमाने के बाद भी आपके उतना फ़ायदेमंद साबित नहीं होंगे जितना आप उम्मीद कर रहे हैं। भाग्य की स्थिति एवरेज कोई खास अच्छी नहीं, यानी पिता के साथ तालमेल की स्थिति, भाग्य की स्थिति है या एवरेज है। आपको अपने बाहुबल के दम पर ही यहाँ रिज़ल्ट निकालने की ज़रूरत पड़ेगी। स्टेटस की बात करते हैं तो कंपैरेटिवली अच्छा मालूम देता है। मतलब तमाम प्रयासों के बाद भी आप अपने आप को इंप्रूव करने में, अपनी आमदनी इंप्रूव करने में कामयाब होंगे, अपने बाहुबल के कारण इस सब चीज़ों को कर सकेंगे। भाग्य का उतना सपोर्ट आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है। इसका अर्थ है आपको अपने कर्म पर अधिक ध्यान देने की आवश्यकता होगी। आमदनी के सोर्सेस ठीक हैं, खर्चों की स्थितियाँ थोड़ी सी ज़्यादा जिनकी बात हो गई, लेकिन बहुत ज़्यादा भी नहीं। कुल मिलाकर मकर के लिए स्थिति एवरेज से अच्छी है, बहुत अच्छी नहीं है, पर अच्छी है, ज़्यादा खराब भी नहीं है। अब बात आती है कुंभ लगन की। टेक्निकली बारह लग्नों में कुंभ लग्न की स्थिति इस वक्त गोचर में कोई खास अच्छी नहीं है, क्योंकि इसमें सिर्फ़ पहले आठ दिन, एक फरवरी से लेकर के आठ फरवरी तक मंगल का राजयोग, जिसका नाम है रुचक महायोग बना हुआ है, और उसके बाद पूरे महीने कोई भी राजयोग कुंडली में अवेलेबल नहीं है। लगभग सभी कुंडलियों में कोई ना कोई राजयोग था। एक दो कुंडलियाँ तो ऐसी भी थी जिनमें दो दो राजयोग भी बने। तो कुंभ लगन की स्थिति है कि लग्नेश बारहवें घर में स्वग्रही होकर के बैठे हैं, अच्छी स्थिति है। लेकिन बारहवें घर में होने के कारण परिणाम देर से प्राप्त हो सकते हैं। आपकी मेहनत ज़्यादा रिज़ल्ट रही है, रिज़ल्ट उतने आ ही नहीं रही, ये बात देखने में आएँगे। बोली भाषा, व्यवहार कुशलता इंप्रूव होगी, इसका आपको फ़ायदा होगा। कुटुंबजनों के साथ सहयोग मिलने का योग बहुत सुंदर रहेगा, इसका आपको लाभ होगा। आपके अपने एफर्ट्स, अपने प्रयास, छोटे भाई बहनों के साथ तालमेल की कोशिशें, ऐसी वो कोशिश जिसे हम एक्सटर्नल सोर्सेज से पैसा अर्न करने की बात करते हैं, वो बनेंगे, तो इसका फ़ायदा आपको होगा। तो यानी नए सोर्स ऑफ़ इनकम डेवलप होने की यहाँ पर बहुत अच्छी गुंजाइशें दिखाई देती हैं, जो लगभग पूरे महीने आपको सपोर्ट करेंगे। संतान के साथ सुख की स्थितियाँ नहीं है। जाने अनजाने कहीं ना कहीं आपसे कुछ फैसले गलत हो सकते हैं, आपको उसके लिए सजग रहना है। आपका माइंड बाइफर्केटिव हो सकता है, दो धाराओं में फंस सकता है, जिसके कारण आप थोड़ा तनाव महसूस करें, इसके लिए आपको सजग रहना है। बच्चों की परफॉर्मेंस के कारण कोई दुख मिलना या संतान के की हानि होना, संतान से बिछोह होने की भी एक कड़वी संभावना बन सकती है, तो थोड़ी सावधानी अपेक्षित है।
वाइफ के साथ तालमेल की स्थितियाँ एवरेज एवरेज, कोई बहुत अच्छा हिसाब किताब यहाँ नहीं रहेगा। तो इस पूरे मास में पत्नी से विचार विमर्शों को लेकर, आपसी तालमेल को लेकर कुछ ना कुछ मतभेद बने रहने की गुंजाइश यहाँ बनती है। धन संग्रह एवरेज स्थिति पर है, भाग्य की स्थिति बहुत मजबूत है। तमाम खराबियों के बाद भी जो भाग्य का सपोर्ट मिल रहा है उसके कारण आप इन सब समस्याओं से ओवरकम कर सकोगे, बाहर निकल सकोगे। जीवन स्तर एवरेज है, बहुत अच्छा नहीं है लेकिन बुरा भी नहीं है। इनकम के योग, आमदनी का योग बहुत अच्छे हैं, लेकिन क्योंकि बृहस्पति वहाँ कंट्रोल करते हैं और केतु की भी वहाँ स्थिति है, तो कोई अत्यधिक इजाफा आमदनी में नहीं होगा, लेकिन हाँ जो चल रहा है वो मेंटेन जरूर होगा, थोड़ी बहुत बढ़ेगी जरूर। खर्चे लगभग नहीं होंगे, होंगे भी तो ना के बराबर। कुल मिलाकर कुंभ लगन के लिए स्थितियाँ बुरी नहीं है, लेकिन बारह लगनों में सबसे हल्की स्थिति इस समय या सबसे कमजोर स्थिति इस समय इस पूरे महीने के लिए कुंभ लगन की ही रहने वाली है। अब हमारी आखिरी लगन मीन लगन की हम लोग चर्चा करते हैं। मीन लगन दो दो सुंदर राजयोग यहाँ पर बन रहा है। लगन में ही मालव्य महायोग शुक्र का राजयोग बन रहा है, क्योंकि शुक्र अपनी उच्च राशि में बैठे हैं, और दशम भाव में बृहस्पति का राजयोग हंस महायोग बन रहा है। तो दो शानदार सुंदर राजयोग मीन लगन के लिए हैं। अतीव शुभ स्थिति है। लगन में ही शुक्र के राजयोग के कारण आपका रंग, रूप, सुंदरता, आपकी व्यवहारिकता, आपका प्रभाव, आपकी प्रभावशीलता बहुत सुंदर रहने वाली है, जिसका आपको लाभ प्राप्त होगा। भाग्य की स्थितियाँ अच्छी हैं। बोली, भाषा, व्यवहार, पैतृक संपदा के साथ तालमेल की स्थिति यानी सुख मिलना उसका, और कुटुंबजनों का सहयोग, ये सारी स्थितियाँ आपके लिए बहुत शुभ हैं। इसमें कोई भी खराबी यहाँ पे दिखाई नहीं देती। आपको अपने किए हुए प्रयासों का लगभग पूर्ण फल, यानी जितने एफर्ट्स किए जाएँगे उतना रिजल्ट मिलने का बहुत सुंदर योग है। तो मीन के लिए स्थितियाँ अतीव शुभ हैं सारी की सारी। थोड़ी बहुत दिक्कत मां के साथ तालमेल को देखने में आ सकती है, थोड़ी बहुत दिक्कत ऐसी दिक्कत देखने में आ सकती है अगर आप कुछ मकान लेने के लिए कुछ इच्छुक हैं, कुछ प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे हैं, कोई व्हीकल, कोई कार खरीदने की अगर आप प्रयास कर रहे हैं, तो उसमें छोटी मोटी तकलीफ आपको देखने में आ सकती है। कुछ डिले हो सकते हैं, कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, कुछ एडिशनल पैसा खर्च हो सकता है। अलावा इसके अभी तक स्थितियाँ यहाँ पे सब ठीक है। संतान की स्थितियाँ नॉर्मल है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपका सेहत, आपका व्यक्तित्व, आपका डाइजेशन यहाँ ठीक मालूम देता है। जो पहले से ही मसल्स की समस्याओं से पीड़ित हैं, जिन्हें पहले से ही हार्ट का थोड़ा बहुत प्रॉब्लम चल रहा है, उन्हें भी थोड़ा सजग रहने की जरूरत है, क्योंकि राहु के प्रभाव के कारण थोड़ी दिक्कतें आएँगी। वैसे भी चार आठ बारह में गोचर में जब कोई ग्रह बैठता है तो कहीं ना कहीं वो फोर्थ हाउस को खराब करता है, और फोर्थ हाउस सुखों का है, दिल का है, मां का है, तो इन दिक्कतें आएँगी। तो जिन्हें पहले से ही हार्ट का थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है, मांसपेशियों का प्रॉब्लम है, मसल्स की कोई प्रॉब्लम है, लिगामेंट्स का कोई प्रॉब्लम है, उनको सावधान रहने की जरूरत है। उनके लिए ये गोचर शुभ नहीं होगा इस एंगल से।
पत्नी के साथ तालमेल की स्थितियाँ एवरेज हैं, बहुत अच्छी नहीं तो बुरी भी नहीं। धन संग्रह का योग बहुत अच्छा है, आप बहुत कुछ अर्न करके बहुत कुछ बचा सकेंगे। भाग्य की स्थितियाँ, पिता के साथ सुख की स्थितियाँ बहुत अच्छी हैं। जीवन स्तर का योग बहुत ही सुंदर है। हंस महायोग के कारण आपको बहुत सारे मौके मिलेंगे, बहुत सारी ऐसी चीजें आपके साथ जुड़ सकती हैं जो आप बोलें कि जो दूरगामी परिणाम आपको देंगे, जिससे आपकी लाइफ में बहुत पॉजिटिव चीजें देखने में आएँगी। और ये योग आप पर लगभग साल के आखिर तक, नवंबर तक बना रहेगा। इस पूरे महीने तो खैर है ही। आमदनी के घर में इलेवेंथ हाउस में शनि देवता बैठते हैं और वहाँ पर स्वग्रही होकर के बैठे हैं, तो आमदनी का जबरदस्त अच्छा योग रहेगा। और एक्सटर्नल सोर्सेज से, यानी जो आपकी मुख्य आमदनी का जरिया है उसके अलावा भी कुछ एडिशनल सोर्सेज, कुछ नए रूट जरूर बनेंगे जिसे हम और बहुत सा पैसा अर्न कर सकेंगे। तो कुल मिलाकर मीन के लिए ये स्थितियाँ बहुत शुभ हैं। इसमें थोड़ी बहुत तकलीफ माताजी को, मन को, दिल को, थोड़ी सी दिक्कत छोटी मोटी फिजूल की यात्राओं को देखने में आ सकती है। अलावा इसके लगभग लगभग मीन लगन के लिए ये पूरे महीने की स्थितियाँ बहुत शुभ हैं। हमारा ये कार्यक्रम आपको कैसा लगा, इसके संबंध में आप कुछ कहना चाहें तो कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, कुछ प्रश्न पूछना चाहें तो पूछ सकते हैं। इस कार्यक्रम से संबंधित प्रश्नों का उत्तर देने का पूरा प्रयास किया जाएगा। कोई सुझाव देना चाहें तो आपका स्वागत है। अगर आप हमसे संपर्क करना चाहते हैं तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है nine eight one zero two four nine nine four one. बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।